Rewa के ICICI बैंक में ग्राहकों के साथ लाखों की ठगी मामले पर आज घटना के ठीक एक साल बाद police के द्वारा मुख्य आरोपी असिस्टेंट मैनेजर को गिरफ्तार किया गया है, जिसके बाद अब police ने आरोपी से पूछताछ करते हुए उसे न्यायालय में पेश किया। बताया जा रहा है कि ठीक एक साल पहले ग्राहकों के द्वारा थाने में शिकायत दर्ज की गई थी कि बैंक कर्मचारियों के द्वारा उनके पैसे की हेरा फेरी की गई है, जिस पर शिकायत के आधार पर police ने मुकदमा दर्ज किया था तथा आज मामले पर मुख्य आरोपी असिस्टेंट मैनेजर को गिरफ्तार किया है। दरअसल सिविल लाइन थाने में बीते वर्ष अस्पताल चौराहा निवासी राजन वर्मा के द्वारा ICICI बैंक में धोखाधड़ी किए जाने की शिकायत दर्ज कराई गई थी, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया था कि ICICI बैंक कर्मचारियों के द्वारा लाखों की ठगी करते हुए ग्राहकों के पैसों के साथ हेराफेरी की गई है तथा बैंक के कर्मचारी लोन पेमेंट पर फर्जी प्रमाण पत्र देते रहे और उनकी किस्त बढ़ती रही तथा यह घटना केवल राजन वर्मा के साथ नहीं बल्कि अन्य कई लोगों के साथ हुई थी, जिसके बाद police ने मामले पर अपराध पंजीबद्ध करते हुए जाँच शुरू की तथा मामले पर शामिल आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए police के द्वारा प्रयास शुरू कर दिए गए थे, जिस पर अब शिकायत के ठीक एक वर्ष बाद police ने घटना के मास्टरमाइंड ICICI बैंक के असिस्टेंट मैनेजर को गिरफ्तार किया है। police की माने तो घटना को अंजाम देने वाला असिस्टेंट मैनेजर एक वर्ष से फरार चल रहा था, जिसकी गिरफ्तारी के लिए लाख कोशिशें की गई तथा अंत में आज उसे गिरफ्तार किया गया है, जिससे पूछताछ करते हुए न्यायालय में पेश किया गया है।
हाँ ये एक आरोपी है, करीब कुछ महीने पुरानी घटना है। ICICI बैंक में काम करता था और लोन सेक्शन देखता था, असिस्टेंट मैनेजर के पद पे काम करता था। इसने ICICI बैंक में कुछ लोगों के साथ धोखाधड़ी की थी, उसमें से चार अपराध पंजीबद्ध हुए थे सिविल लाइन थाना जिला रीवा में। इसके बाद ये आरोपी घटना दिनांक से ही फरार हो गया था। आज सिविल लाइन police को सफलता मिली, इस आरोपी को गिरफ्तार किया गया है और इस आरोपी को अभी न्यायालय पेश करके पीआर लिया जाएगा और बाकी घटनाओं के संबंध में इससे पूछताछ की जाएगी और जानकारियाँ ली जाएँगी।
सर कब से ठगी ठगी कितने की हुई? कितने की ठगी है? कितने का घोटाला किया
काफ़ी काफ़ी बड़ी मात्रा में राशि थी, इसमें कई फरियादी थे जिनके साथ इसने धोखाधड़ी की थी। इसमें चार अपराध पंजीबद्ध किए गए थे पृथक पृथक।
सर कब से फरार था?
ये इसको करीब नहीं है तो छः के आसपास महीने हो गए हैं।